नमस्का पीटाओं की खबरों के साथ मैं हूँ आपकी दोस्त और होस्ट रंक्यता और आईए अग जानतें बॉल्लिवूद की कुछ प्रमुक खबरों को सलमान खान द्वारा होस्ट किया जाने वाला शो बिग बॉस सवेंटेंग जोल भी शुरू होने जा रहा है पिक बॉस 15 अक्टूबर यानिकी कल रविवार से शुरू निचा रहा है वही हाली में कलर्स ने अपने ओफिशल सोशल मीडिया हैंडिल पर घर की पहली जलक साजा की है इस वार का घर काफी लक्शीरियस है जिसे देख आप भी कहेंगे वाह आज विश्व कप के बारवे मुकाबले में भारत पाकिस्तान की टीमों के बीच भिडन थोने वाली है दोनों ही टीमों ने जीत के साथ विश्व कप की शुरुवात की थी और लगतार अच्छा प्रदर्शन करती आ रही है इस बीच खबर है कि पती विराज कॉली का होसला बढ़ाने के लिए उनकी पत्नी और बॉलिवूर्ट के अभी नेत्री अनुष्का शर्मा एहमदाबाद पहुच गई है आज शनीवा सुवा एहमदाबाद हवाई अड़े पर अभी नेत्री को स्पोर्ट किया गया था काले रंग का टॉप काली बन्यान और मैचिंग पैंट पहनी थी उन्होंने अपने एरपोर्ट लुक को काले धूप की चश्मियों और खुले बालों के साथ पूरा किया फोटोग्राफरों को पोस्ट दिये बिना वो सीधी अपनी गाड़ी की और बड़ियों निकल गई बॉलबोज की आइकोनिक फिल्मों में से एक कुछ-कुछ होता है 16 अक्टूबर 1998 में रिलीस हुई थी शारुखान, काजोल और राने मुखरजी स्टारर इस फिल्म को 25 साल पूरे होने जा रहे हैं करन जोहर की यह डारेक्टोरियल डेब्यू फिल्म बॉक्स ओफिस पर ब्लॉक्बस्चर साबित हुई थी कई अबॉर्ट समेत इसने आज फिल्म फियर अबॉर्ट भी अपने नाम किये थे अब फिल्म की 25 अनिवर्स्ट्री से दो दिन पहले धर्मा प्रोडक्शन्स ने फिल्म के सेट से बिहाइंड थ सीन्स फोटोज शेयर किया है इन तस्वीरों में करंजोह, शारुकान, राने उकरजी, काजोल, अनुपम, खेर, फराखान, समित कई सल्मान खान के साल फिल्म बॉडिगार्ड में स्क्रीन स्पेस शेयर करने वाली एक्ट्रेस हेजल की सुर्ख्यों में है लोग उन्हें युवराज सिंग की पत्ली के तौप पर भी जनते, उन्होंने कुछ वही ने पहले एक बेटे को जनम दिया लाइम लाइट से दूर रहने वाली हेजल इन दिनों सुर्ख्यों में है उन्होंने एक ऐसे नेक काम का फेस्वाल या जिसने उनके बेटे को उन पर गर्व है हेजल ने इंस्टाग्राम पर अपनी नई हेरस्टाइल की फोटो शेयर की उन्होंने कुछ पिक्चर्स शेयर करते हुए खुलासा किया की ज्यादा बाल जर्णी की वज़े से उन्होंने अपने बाल कटवा दिये इसके साथ या एक्टरिस ने एक नोट में बताया मैंने हमेशा देखा है कि कई नई माएं अपने बाल कटवा लेती है मुझे डिलिवरी के बाद बालों के छहने के बारे में पता चला जब आप नन्ने महमान के साथ एड़जस्ट कर रहे होते हैं तो चीज़े ऐसी होती हैं उन्होंने कहा जब मैंने अपने बाल फिर से छोटे किये तो मैंने फैसला किया कि में कैंसर के इलाज से गुसर रहे लोगों के लिए विक बनाने के लिए अपने बालों को डोनेट करूंगी मेरे पती ने बताया था कि इस बिमारी में होने वाली कीमो ठैलिपी के दौरान वो अपने सारे बाल, आखों की पलकियों और वो ही छड़ते देखते थे तो उनको कैसा महसूस होता था ग्लोबल स्टार प्रियंका चोपड़ा अपने काम के साथ ही अपनी परसनल लाइफ को लेकर भी लाइम लाइट में बनी रहती है जिहां आए दिन वे सोशल मीडिया पर कुछ ना कुछ ऐसा पोस्ट करती है जिसकी वज़र से वे लाइम लाइट में आगी जाती है लेकिन इस बाव प्रियंका किसी और वज़े से नहीं बलकि सोशल मीडिया की वज़े से ही ख़बरों में है जिहां जहां देश विदेश के लोग प्रियंका चोप्रा को पसंद करते हैं और सोशल मीडिया पर फॉलो करते हैं वहीं ऐसी खबरे आ रहे हैं कि गेमस ओफ थ्रोंस की स्टार यानि प्रियंका चोप्रा की जेटानी सोफी टर्नर ने उन्हें सोशल मीडिया से अनफॉलो कर दिया है दरसल प्रियंका चोप्रा के जेट जो जोशल और सोफी टर्नर से बीच लंबे समय से रिष्टे ठीक नहीं चल रहे थे जिसके बाद उन्होंने कोट में पिछले महीने तलाक की अरजी दी थी